हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Bihari media न्यूज चैनल पर एक बार फिर से। आज की इस वीडियो में हम बिहार के टुडे ब्रेकिंग न्यूज 15 बड़ी खबरों के बारे में जानेंगे। तो हमेशा की तरह आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। लालू प्रसाद की जमानत याचिका पर हाईकोर्ट की सुनवाई टली, अब सुनवाई 19 February को होगी। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद को जमानत के लिए अभी इंतजार करना होगा। झारखंड हाईकोर्ट में चारा घोटाला के मामले में राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव की जमानत याचिका पर सुनवाई टल गई है। झारखंड हाईकोर्ट अब जमानत याचिका पर 19 February को सुनवाई करेगा। चारा घोटाला के दुमका कोषागार से अवैध निकासी के मामले में लालू की ओर से आधी सजा काट लेने के दावे का सीबीआई ने विरोध किया है। सीबीआई की ओर से कहा गया कि लालू प्रसाद ने जो दावा किया है वह सही नहीं है। अच्छी खबर, बिहार में 1 लाख शहरी गरीबों के लिए आवास बनाएगी सरकार, योजना पर काम शुरू। जी हां, बिहार में झुग्गी झोपड़ियों में रहने वाले गरीबों के लिए राज्य सरकार 1 लाख घर बनाएगी। गरीबों को घर देने के लिए बहुमंजिली इमारत बनाए जाएंगे। नगर विकास एवं आवास विभाग इस दिशा में काम कर रहा है। विभागीय अधिकारियों के अनुसार विभाग की ओर से लीज पर जमीन दी जाती थी, इसे बंद कर दिया गया है। जिन निकायों में जमीन लीज पर दी गई है उसे रद्द करके रिव्यू किया जाएगा। जमीन लीज पर देने के लिए विभाग की ओर से एक स्पष्ट नीति बनाई जाएगी। नगर विकास विभाग इसके लिए विधि विभाग और राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग से राय ले रहा है। इसके अलावा विभाग ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत शहरों में गरीबों के लिए 1 लाख आवास बनाने का निर्णय लिया है। अगली बड़ी खबर, रेलवे का बड़ा ऐलान, बिना कोरोना वैक्सीन लिए यात्री नहीं कर पाएंगे ट्रेन से सफर, टीका लेना सबके लिए जरूरी। जी हां, इस वक्त एक बड़ी खबर सामने आ रही है। ट्रेन से सफर करने वाले बिहार के यात्रियों के लिए एक बहुत जरूरी सूचना है। ईस्ट सेंट्रल रेलवे ने एक बड़ा ऐलान किया है। बिहार के यात्रियों को कोरोना की वैक्सीन लेना जरूरी है, वरना वे ट्रेन से सफर नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा यात्रियों को अपने साथ यात्रा से 72 घंटे पहले की RT-PCR report भी साथ रखनी होगी। दरअसल हरिद्वार कुंभ मेला का आयोजन 27 February से शुरू होने जा रहा है और बड़ी संख्या में बिहार के श्रद्धालुओं ने विभिन्न ट्रेनों से हरिद्वार के इस कुंभ मेले में शामिल होने के लिए रिजर्वेशन कराया है। कोरोना संक्रमण के खतरे को देखते हुए रेलवे की ओर से इस संबंध में बड़ा निर्णय लिया गया है। बड़ी खबर, अब हर माह देना होगा नल जल योजना के पानी का बिल, नहीं भरने पर कटेगा कनेक्शन। जी हां, अब नल जल योजना के तहत मिलने वाले पानी का बिल हर महीने देना होगा। इसके लिए 30 रुपया प्रति परिवार हर माह देने चार्ज लेने की तैयारी शुरू हो गई है। इसे लेकर पंचायती राज विभाग और PHD ने प्रस्ताव तैयार कर लिया है। अब इस प्रस्ताव को कैबिनेट में ले जाया जाएगा और पास होते ही चार्ज की वसूली की जाएगी। बता दें कि आम लोगों से ली जाने वाली राशि को वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति के खाते में जमा किया जाएगा। इसकी पूरी निगरानी विभागीय स्तर पर होगी। इसके अलावा अगर नल जल योजना के उपभोक्ता मासिक शुल्क नहीं देंगे तो उस स्थिति में उन्हें नोटिस दिया जाएगा। अगर उसके बाद भी लाभुक मासिक उपभोक्ता शुल्क नहीं देता है तो वार्ड क्रियान्वयन एवं प्रबंधन समिति द्वारा पानी कनेक्शन को काटने के लिए 15 दिनों का अल्टीमेटम दिया जाएगा। बड़ी खबर, आरसीपी सिंह ने केंद्र के सामने रखी मांग, बोले 75 साल नहीं बल्कि 60 साल से ऊपर वालों को टैक्स भरने से मिले छूट। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के सबसे भरोसेमंद और जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष राज्यसभा सदस्य आरसीपी सिंह ने केंद्र सरकार के सामने एक बड़ी मांग रखी है। राज्यसभा में केंद्रीय बजट पर चर्चा के दौरान बजट को शानदार बताते हुए आरसीपी सिंह ने कहा कि बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगा, यह एक सराहनीय कदम है। आम बजट में सिर्फ 75 साल से ज्यादा उम्र के सीनियर सिटीजन को ही रिटर्न दाखिल करने से छूट दिए जाने पर आरसीपी सिंह ने केंद्र के सामने अपनी बात रखी और कहा कि बजट में कोई नया टैक्स नहीं लगा, 75 साल से ऊपर के लोगों को आयकर रिटर्न भरने से मुक्त कर दिया गया है, जो सराहनीय कदम है। मैं अनुरोध करूंगा कि 75 के जगह 60 साल से ऊपर के लोगों को रिटर्न भरने से मुक्त किया जाएगा तो सीनियर सिटीजन से इससे बहुत लाभ होगा। बड़ी खबर, जन धन खाता धारक ध्यान दे, इस दिन तक करा ले अपने अकाउंट को आधार से लिंक, वरना नहीं मिलेगा बीमा का लाभ। जी हां, अगर आप जन धन खाता धारक हैं तो 31 मार्च से पहले अपने खाते को आधार से लिंक करा ले। अगर ऐसा नहीं हुआ तो आपको भारी नुकसान का सामना करना पड़ेगा। सभी जन धन खाता धारकों को 31 मार्च तक अपने खाते को आधार से लिंक करना अनिवार्य है। इससे लेकर सरकार ने बैंकों को निर्देश भी जारी किया है। अगर आपने अपना खाता आधार से लिंक नहीं कराया है तो आपको कई सुविधाएं से वंचित होना पड़ेगा। सरकार ने बैंकों से 31 मार्च 2021 तक सभी खाताधारकों के खाता को आधार से लिंक करने को कहा है। इतना ही नहीं, जिन मामलों में पैन जरूरी है वहां आधार के साथ साथ पैन का लिंक होना भी जरूरी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सरकार जन धन खाताधारकों को मुफ्त में 2.5 लाख रुपए की बीमा देती है। इसमें 2 लाख रुपए का दुर्घटना कवर और 30,000 रुपये का बीमा कवर होता है। यह खाताधारकों की मृत्यु होने पर यह राशि नॉमिनी को मिलती है, मगर यह लाभ तभी मिलेगा जब आपका जनधन खाता आधार से लिंक हो। बड़ी खबर, अब डाकघर में बनेंगे ड्राइविंग लाइसेंस, परिवहन कार्यालय जाने की नहीं है जरूरत। जी हां, डाक विभाग अपना दायरा धीरे धीरे फैला रहा है। अब यहां ड्राइविंग लाइसेंस भी बनाए जाएंगे। इसकी तैयारी हर स्तर पर शुरू कर दी गई है। ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के लिए डाकघरों को चिन्हित किया गया है। ड्राइविंग लाइसेंस का आवेदन लेने के बाद उसे सत्यापन करने के लिए डाक कर्मचारियों को ट्रेनिंग दी जाएगी। सबसे पहले डाक कर्मचारियों को ड्राइविंग लाइसेंस बनाने के बारे में विस्तार पूर्वक जानकारियां दी जाएगी। आवेदन प्राप्त करने के बाद उसे जांच के लिए संबंधित अधिकारियों के पास भेजा जाएगा। इसका सत्यापन होने के बाद सिस्टम पर अपलोड किया जाएगा। लाइसेंस बनाने की हर प्रक्रिया को विस्तार पूर्वक बताया जाएगा।
बड़ी खबर, बसंत पंचमी के दिन सीएम नीतीश कुमार कर सकते हैं राजगीर में रोपवे का उद्घाटन। जी हां, वसंत पंचमी को नवनिर्मित 8 सीट वाले रोपवे का उद्घाटन संभावित है। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा उद्घाटन बाद देश दुनिया से आने वाले सैलानी इसका आनंद उठा सकेंगे। पर्यटन विभाग और बिहार राज्य पर्यटन विकास निगम द्वारा एक तरफ उद्घाटन समारोह की तैयारी की जा रही है तो दूसरी तरफ निर्माण कंपनी राइट्स द्वारा निर्माण कार्य को अंतिम टच दिया जा रहा है। मार्च में कराएगी बिहार से तिरुपति, रामेश्वर, कन्याकुमारी व पुरी की तीर्थ यात्रा। आस्था स्पेशल ट्रेन में टिकट बुकिंग शुरू। जी हां, बिहार वासियों को तीर्थ यात्रा कराने के लिए रेलवे विशेष सर्किट आस्था ट्रेन चलाने जा रही है। अब बिहार से दक्षिण भारत के तीर्थ स्थलों की यात्रा आसान होने वाली है। मार्च से इस ट्रेन का परिचालन शुरू हो जाएगा, जिसके लिए टिकट की बुकिंग चालू है। यह ट्रेन बिहार से चलकर तिरुपति, मदुरई, रामेश्वर, कन्याकुमारी, त्रिवेंद्रम और पुरी जाएगी और फिर बिहार वापस आएगी। आपको बता दें कि भारत के लिए विशेष आस्था सर्किट ट्रेन 12 मार्च से चलेगी। विशेष आस्था सर्किट ट्रेन का किराया एक यात्री के लिए 13,230 रुपये तय किया गया है, जो पूरी यात्रा के लिए लागू होगी। बड़ी खबर, दिल्ली के तर्ज पर बिहार में लगेगा प्रदूषण खत्म करने वाला स्मॉग टावर। शहर की प्रमुख सड़कों पर बनेंगे साइकिलिंग ट्रैक। पथ निर्माण विभाग और नगर विकास व आवास विभाग से कोऑर्डिनेशन कर पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग शहर के प्रमुख सड़कों में साइकिलिंग ट्रैक बनाएगा। नई दिल्ली के तर्ज पर प्रदूषण को खत्म करने वाले स्मॉग टावर को पायलट बेसिस पर लगाया जाएगा। यह निर्देश विभाग के नए मंत्री नीरज कुमार सिंह ने समीक्षा के दौरान अधिकारियों को दिया है। 12 February तक करना था रजिस्ट्रेशन, बिहार बोर्ड ने 4 दिन और बढ़ा दिए, अब नहीं बढ़ेगी डेट। 9वीं की पढ़ाई कर रहे स्टूडेंट के लिए मैट्रिक परीक्षा 2022 के लिए रजिस्ट्रेशन की डेट बढ़ा दी गई है। अब 12 February के बजाय 16 February तक रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने इस संबंध में शुक्रवार को आदेश जारी किया है। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर ने बताया कि 9वीं कक्षा में पढ़ रहे छात्रों को मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2022 में सम्मिलित होने के लिए 12 February तक रजिस्ट्रेशन कराने का अवसर दिया गया है। अब इसे 16 February तक बढ़ा दिया गया है। ऐसे में जिनका ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मैट्रिक वार्षिक परीक्षा 2022 के लिए अब तक नहीं किया गया है, वे ऑफिशियल वेबसाइट www.secondarybiharboardonline.com के माध्यम से करेंगे। बिहार बोर्ड का कहना है कि रजिस्ट्रेशन के लिए यह अंतिम अवसर है। यदि किसी छात्र छात्रा का रजिस्ट्रेशन किया गया है लेकिन किसी कारण से निर्धारित शुल्क अभी तक जमा नहीं हुआ है तो संबंधित विद्यालय के प्रधान अध्यापकों द्वारा ऐसे विद्यार्थियों का बकाया शुल्क भी ऑनलाइन माध्यम से इस निर्धारित अवधि में जमा किया जाएगा।
राम मंदिर निर्माण में बिहार ने दिए 7 करोड़, दान करने में पटना सबसे आगे, अब तक 3 करोड़ 69 लाख मिले। राम जन्मभूमि मंदिर निर्माण निधि संग्रह अभियान में अब 15 दिन शेष बचे हैं। 15 जनवरी से शुरू निधि संग्रहण अभियान 27 फरवरी तक चलाया जाना है। बीते 27 दिनों में बिहार से लगभग 7 करोड़ की राशि श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के खाते में पहुंच चुकी है। बिहार में अब तक सबसे अधिक धन संग्रह राजधानी पटना में हुआ है। पटना के बाद सबसे अधिक भागलपुर और उसके बाद गया में धन संग्रह हुआ है। राज्य में अगर टॉप 3 की बात करें तो पटना में सबसे ज्यादा 3 करोड़ 28 लाख रुपए, वहीं भागलपुर से 57 लाख और गया से 38 लाख धन संग्रह हुआ है। बड़ी खबर, बिहार के हर जिले में बनेगा खेल भवन, सभी प्रखंडों में आउटडोर स्टेडियम बनाने की भी तैयारी। जी हां, बिहार के हर जिले में खेल भवन का निर्माण किया जा रहा है। इनमें से कई खेल भवन पूर्ण होने की स्थिति में है। वहीं हर प्रखंड में आउटडोर स्टेडियम के निर्माण का लक्ष्य है। इसके लिए 352 स्टेडियम के निर्माण की स्वीकृति दी गई है, जिसमें से 165 को पूर्ण कर लिया गया है। ये बातें कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री आलोक रंजन ने शुक्रवार को पाटलिपुत्र खेल परिसर में आयोजित खेल सम्मान समारोह में कही। बड़ी खबर, बिहार ई भंडारण लागू करने वाला देश का पहला राज्य बना। गोदाम संबंधी पूरी कुंडली अब एक क्लिक पर उपलब्ध। जी हां, बिहार राज्य भंडार निगम के गोदामों में कितनी जगह खाली है, भंडार के लिए रेट क्या है और कब किसने क्या भंडार किया है, यह पूरी कुंडली अब एक क्लिक पर उपलब्ध होगी। गोदामों की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होने से किसान भी अपनी उपज को यहां स्टोर कर सकते हैं। इस पेपरलेस योजना को शुरू करने के लिए AMUB पर हस्ताक्षर करने वाला बिहार देश का पहला राज्य बन गया है। सहकारिता विभाग के अंतर्गत बिहार राज्य भंडार निगम के पास 71 गोदाम है। इनमें 10 गोदाम झारखंड में है। राज्य और केंद्र समान हिस्सेदारी वाले इन गोदामों की क्षमता 3000 MT से अधिक है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में नहीं होगी बिजली की कमी, छत्तीसगढ़ से 2500 मेगावाट खरीद का रास्ता साफ। जी हां, बिहार के लोगों को भरपूर बिजली देने के लिए सूबे की बिजली कंपनी छत्तीसगढ़ से 2500 मेगावाट बिजली की खरीदारी करेगी। बिजली कंपनी और छत्तीसगढ़ के बीच हुए करार को बिहार विद्युत विनियामक आयोग ने मंजूरी दे दी है। कंपनी अगले 3 वर्षों तक बिजली की खरीदारी करेगी। आपको बता दें कि बिजली कंपनी के अधिकारियों के अनुसार बिहार में अभी हर रोज औसतन 4500 मेगावाट बिजली की आपूर्ति हो रही है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि हमारे देश का राष्ट्रगान भारत सरकार द्वारा किस तिथि को अपनाया गया था। इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। रोज इसी तरह के बिहार के लेटेस्ट खबरों को जानने के लिए आप Bihari Media को जरूर सब्सक्राइब करें और इसे व्हाट्सएप, फेसबुक पर जरूर शेयर करें। Thank you, take care, good bye, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।